हेलो एवरिवन उमीद करतो हूँ आप लोग बढ़े होंगे तो आज जो में दंजर एक नई वीडियो तो गाईज आची वीडियो होने वाली है किया सोनेट के उपर तो किया सोनेट के फॉर्स इंप्रेशन्स मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगा क्या-क्या फीचर उसमें देखने को आपको मिलते हैं तो वो सब कवर होने वाला जिस वीडियो में तो गैस आइज जाये करते वीडियो को स्टार्ट तो गईश सबसे पहले शुरू करते हैं बहार से बात तो अगर आप exterior देखोगे ना तो इसका भी look जिसे किया सेल्टोस का muscular है वैसी ये भी लगता है ये आपको LED lights मिलती है आपको front parking sensors मिलते हैं आपको जो fog lamp है वो projector setup मिलता है तो मतलब lighting के मामले बहुत अच्छा होने वाला है और आप top variant की तरफ जाते तो आपको red color के brake calipers भी देखना को मिलेंगे जैसे कि आपको अभी दिख रहे हैं अगर आप आगे से देखोगे तो इसमें black के साथ red का जो combination दिया हुआ है वो काफी अच्छा लग रहा था तो looks में मतलब आप अपना opinion बता सकते हो यह side profile है कुछ कुछ मतलब proportions अच्छे लगते हैं बट अगर आप rear की तरफ जाओगे ना तो मुझे खली downside इसका look में rear ही लग रहा है आप rear देखो मतलब थोड़ा सो मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ थोड़ा अंदर को दवा दवा लग रहा तो बस यही मुझे downside लग रहा है यह आपको कुछ boot है boot आपको ऐसे देखने को मिलने वाला है बूट में यह मैट इन लोगों ने भिछा रखा है जो कि आपको देखने को मिल रहा होगा तो यह इस वेसे है मगर नॉर्मल आपको वैसा ही मिलेगा यह उपर आपको shark fin antenna था यह आपको sunroof हो गई थी आपको rain sensing wipers इसमें नहीं देखने को मिलते है यह आप कुछ interior का look है यह में traction control, drive, camera वगए और on करने ventilated seats के option आपको मिल जाते है यह कुछ rear seats है rear seat में आपको armrest मिलता है इस आप नीचे करके अपना दो लोग अराम से बैठ सकते है आपको red color का मतलब थोड़ा ऐसा लग रहा है जो shiny वाला कपड़ा है ना seat bend में थोड़ा वैसा कपड़ा है यह सबसे आपके six airbags के साथ यह आप top end वीरिट में आते है यह आपका sunroof हो गया and जो की मतलब sunroof decent size का यह uvo connected car feature की badging में यह rear defogger with आपको rear wiper मिल जाता है इस गाड़ी में तो अगर मैं बात करूँ तो गाड़ी काफी सही लग रही है overall अगर हम अंदर की तरफ जाए तो यह आगे वाली जो seat है यह मेरी driving position से थोड़ी आगे हो रही है बट पहले मैं आपको यह दिखा देता हूँ layout layout कुछ ऐसा देखने को मिलता है यह आपके buttons होगे जिसमें ventilated seats हो आपको पीछे को देखने को मिलता है यह आपका जो ही आपको देख रहा है यह आपको texture थोड़ा अलग सा यह काफी अच्छा लग रहा था देखने में यहाँ पर ही आपका air purifier fitted है इसमें तो जिसकी वैसे जो armrest तो उसमें थोड़ा space काम है और यह आपका इसमें space decent आपको मिलेगा फो बोटल रख सकते है आप बोस के speaker sense में और बोस के speakers के आपको branding भी मिल जाएगी उसके उपर यह आपका कुछ speedometer वाला console है आपको voice control mode वगरा यहाँ से सब आप music player कंट्रोल कर सकते हैं राइट साइट से आपका cruise control के features मिलता है यह push start stop button traction control and handlight leveler मिल जाता है यह आप आपको इसमें twitter की position जो आपको देखने को मिल रही है twitter की position हो गई आपको बोस के speaker sense with ambient lighting इसमें आपको देखने को मिलती है 7 speeds DCT की badging पीछे में आपको दिखाना भूल गया था यह पीछे आपका subwoofer की position है तो आपने भी interior exterior सब देख लिए आप राइजिंग की बात कर लेते है थोड़ी features की बात कर लेते है engine options की बात कर लेते है क्या क्या आपको मिलेगा तो guys इसमें आपको petrol 1.2 liter का मिलेगा जो आपको i20 वगरा type में i10 grand i10 इसमें देखने को मिलता है आपको turbo charge petrol engine देखने को मिलेगा 1.0 1000cc का engine है जो की आपको venue में अलरडी देखने को मिलता है similarly आपको DCT का option मिलेगा similarly आपको automatic option आपको diesel में भी मिलेगा तो अगर हम बात करें pricing की या variants की तो लगभग diesel में 8 variants expected है जो आएंगे मतलब 8 variants आएंगे including automatic 6 normal 2 automatic and जो diesel की base price मैं expect कर रहा हूं वो होनी चाहिए कुछ 8 lakhs से 8 lakhs से 8.25 की बीच में एक showroom की बात कर रहा हूं क्योंकि आपकी city या location के आप से price vary कर सकती है तो किया sonet की diesel की में जो price expect कर रहा हूं वो है 8 से 8.25 base variant की and जो top end variant की price मतलब diesel में automatic की मैं expect कर रहा हूं वो है 13 lakh रुपे 13 lakh रुपे से शायद 10-20,000 ऊपर और 10-20,000 रुपे नीचे आपको देखने को मिल सकते हैं मतलब 12.8 से 13.2 के बीच automatic की vary करनी चाहिए and diesel नॉर्मल मतलब automatic अगर आप हटा दो क्योंकि लाक रुपे का automatic आपका extra head हो जाता है तो उसके basis पर गर मैं calculate करूं तो diesel manual में top end हो जाएगा वो आपका 11.90 से 17.12 के बीच कहीं लाए करना चाहिए तो इसके बीच में आती तो प्राइस सही हों क्योंकि इसमें features भी काफी अच्छे हैं मतलब eco sport का top इससे थोड़ा कम आता है अगर eco sport में जैसे मैं बैठा हूँ तो but इसमें features जादा तो मैं expect करोगी उससे थोड़ी expensive होगी and but features के मुकाबले में मतलब features मिल रहे हो उसके लिए जिन्दली के लोग कम लेंगे turbo charge petrol ही लेंगे and turbo charge petrol में top end अगर मैं बता हूँ आपको तो साड़े 12 के around आपका ही आना चाहिए and similarly उसके अगर आप petrol मतलब without automatic देखो तो साड़े 11.75 के बीच कहीं भी आ सकता है तो यह मेरी expected price है जो आपको Kia Sonate की देखने को मिलने वाली है जब official आईगी मैं Instagram में आपको पता दूगा कि क्या प्राइजिंग आईगी बट यह expected है जो मैं expect कर रहा हूँ कि Kia Sonate की प्राइज आईगी variants मैंने आपको बताएगी 8,2 automatic, 2-3 automatic होंगे and 5-6 आपके वैसे variants होंगे and color combination आपको बहुत सारे मिलेंगी मतलब आपको black roof भी मिलेगी नीचे का करण अलग वो सब आपको options देखने को मिलने वाला है अब कुछ features की बात कर लेते हैं मेर पास brochure भी है मैं brochure से देखके आपको एक feature भी बताता हूँ and फिर इस वीडियो को end कर लेंगे तो guys यह है कुछ features जो आपको इसमें देखने को मिलने वाले इसमें आपको मैंना भी जैसे आपको दिखाए कि आपको इसमें subwoofer मिलता है मतलब 4 speaker, 2 twitter and 1 subwoofer मिलता है आपको और यहां पे इसके साथ ना आपको इसमें moonlight मिलती है जो आपको यहां पे ऐसे देखने को मिल रहा है आपको wireless charging मिल रही है जो कि मैंना अभी आपको दिखाया था and उसके पीछे cooling function भी है मतलब जब आपका phone वा पे रखाऊगा तो उदर से AC यह ब lower की हवारती रहेगी and उसे ठंडा होता रहेगा six airbags यह आपकी safety की feature हो गए and यह आपको drive modes मिलते हैं and कि आपको eco normal sport पे चलाना अगर आप city में चला रहे हो आपको फिल करना में चीए तो eco balance out चीए तो normal and then आपको sport and आपको connected car feature मिल रहे है 57 जो कि आप smart watch से भी connect कर मतलब स्मार्ट फोन से भी आपके smart watch से भी connected रहेंगे तो यह कुछ segment first features भी है इसमें जो आपको देखने को मिल रहे है जो जो segment first है first in world है जो भी है आपको सब यहाँ पे देखने को मिल रहे है सब के आगे ऐसा ऐसा कुछ लिखा है तो यह कुछ features है जो काफी अच्छे है और मैं आपको वीडियो भी दिखा सकता हूँ एक feature जो इसमें आ नहीं है वो है front parking sensor front parking sensor के साथ मैंने एक चीज़ जो नोटिस करी कि पीछे वाली जो पीछे के जो sensors है वो sensors इसमें दो ही है मतलब जो चार sensors हमें मिलते हैं पीछे की तरफ वो दो ही sensor आपको देखने को मिलते है तो यही कुछ चीज़े थी जो मुझे आप बतान थी तो आए कर लेते हैं वीडिय अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद